महिंद्रा अपनी नेश जेनरेशन स्कॉर्प्यों को लॉंच करने वाला है जो बहुत ज्यादा हाइटेक होने वाली है लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज केलियर कर दूँ कि महिंद्रा स्कॉर्प्यों को गिलोवल एनसी एपी में आपको पांच ऐसी बहरा लोगे है जो वाने वाली है बिलकुली हाइटेक तरीके से इसे फेचर मिलने वाले हैं आपको पांच ऐसी बाते जो न्यू महिंद्रा स्कॉर्पियो को अलग बनाती हैं पुरानी स्कॉर्पियो से लेकिन महिंद्रा ने अपनी एक स्कॉर्पियो के अपनी अजरूरा ने पहले ना मिलें अब पहले पॉइंट की बात कर लें तो वह है इसका इंजन न्यू स्कॉर्पियों के अंदर आपको दोनों ही इंजन ओप्सन देखने को मिलेंगे पेट्रोल डीजल पेट्रोल इंजन आपको 2.0 लीटर का यहें दोनों ही इंजन आपको 6-speed automatic और 6-speed manual transmission के साथ देखने को मिलेंगे और इन दोनों ही इंजन में आपको 4x4 का option भी देखने को मिलेगा जो बहुत जादा बहता है एक segment के अंदर क्योंकि Tata Safari, MG Hector Plus और NAS General Honda की अलगजार में आपको 4x4 का option नहीं मिलता कही न कहीं महिंदरा के लिए प्लस है कि इन तीनों गाड़ियों में आपको 4x4 का option नहीं मिल पाता लेकिन महिंदरा अपनी गाड़ियों में 4x4 का option जरूर देगा और न्यू महिंदरा स्कॉर्पियों के अंदर आपको एक संरूप भी देखने को मिल सकता है जो बहुत जादा हाइटेक है क्योंकि कहीं न कहीं स्कॉर्पियों अब एक brand बन चुका है और इतने जादा हाइट लॉंच होने के बाद कई सारी गाड़ियों की सेल्स पर बहुत बड़ा effect पढ़ने वाला है जब महिंदरा स्कॉर्पियों को 2002 के बाद लॉंच किया गया था उसके बाद से महिंदरा स्कॉर्पियों में आपको किसी भी तरीके से कोई इतने हाइटेक फीचर के साथ इसलिए इस गाड़ी की इतनी या टेस्टिंग की जा रही है कि यह गाड़ी से न्यू महिंदरा स्कॉर्पियों अपने प्लैंट्फॉर्म पर ही बिनाए जाने वाली है इंदर टॉप वेरियंट में फोर एफोर को आप्सन मिलेगा जो महिंदरा की थासी लिया जाएगा औ इस गाड़ी की माइलिज की बात करें तो इस गाड़ी के अंदर आपको बाटान थेजा की मैलिज मिलने वाला है और इसकी टॉप स्पिट 170 मायले पर आवर होने वाले है इस गाड़ी में डूल टं कलर का बलैक और बे Ace Kalor का इंडियन देखने को मिल सकता है और इसके अंदर three spoke flat bottom steering wheel मिलेगा और इसमें semi instrument cluster देखने को मिल सकता है महिंद्रा Scorpio reworked later frame chassis पर बनाई जाई जिसकी वएसे new महिंद्रा Scorpio काफी याद लंबी और चोड़ी होगी अगर third point की बात करें तो वो है इसके interior में आपको काफी जादा बदलाव किये गए है इसके अंदर दस इंका instrument cluster system इसके अंदर vertically horizontal rear AC wind push start stop button और इसके अंदर multifunctional steering wheel third row front facing seat premium upholstery android auto apple car play और इसके अंदर आपको connected card technology और wireless charging automatic climate control और power adjust over driver seat and co driver seats और इसके अंदर आपको panoramic sunroof भी देखने को मिल सकती है new महिंद्रा Scorpio अपने segment में बहुत ज्यादा बढ़िया होने वाली है अगर fourth points की बात करें तो वो है उसका exterior इसके exterior में काफी बड़ा होने वाला है क्योंकि इसके exterior में काफी बदलाव किये गए है अगर हम कुछ spice shorts को देखें तो इसके अंदर आपको long bumper long bonnet और large bumper देखने में मिलेगा design के साथ इसके अंदर integrated gill देखी दी गई है और इसके अलावा इसमें projector headlight with LED DRLs and LED tail lamps और four disc brake के साथ दिया गया है सब कुछ और new mahindra scorpio को city में highway पर और high speed पर testing करते देखा गया है और extreme weather में भी testing करते देखा गया है क्योंकि यह गाड़ ज्यादा reliable बन सके इसलिए इसकी इतनी ज्यादा testing की जा रही है और इसके last points की बात करें कि इसका expected price क्या होने वाला है इसका expected price 12 lakh से start होकर 19 lakh उपीज तक हो सकता है अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो लाइक कर दो